Hi everyone, welcome back to my channel simple home tips. Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही काम की रेसिपी लेकर आई हूँ। आजकल इस कोरोना महामारी के टाइम में वायरस से बचने के लिए हम काफ़ी कुछ कंज्यूम कर रहे हैं, चाहे गिलोय का जूस हो, आयुष मंत्रालय द्वारा बताया गया काढ़ा हो, या फिर अगर चाय के शौकीन हैं तो चाय मसाले का इस्तेमाल कर रहे हैं। मार्केट से जो चाय मसाला हम खरीद कर लाते हैं वह काफ़ी महंगा होता है। अगर इस चाय मसाले को हम घर पर बनाएंगे तो यह मार्केट से भी ज़्यादा फ्लेवरफुल होगा, प्योर होगा और सबसे बड़ी बात, यह सिर्फ 5 मिनट में बन जाएगा। तो क्यों ना इस चाय मसाले की रेसिपी को हम घर पर ही बनाएं और मार्केट से सस्ता भी पड़ेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं कि chai masala को बनाने के लिए कौन कौन से Ingredients की आवश्यकता होगी और इसे कैसे बनाते हैं। chai masala बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है काली मिर्च, Black Pepper 10 ग्राम, लौंग यानी Clove 5 ग्राम, हरी इलायची Green Cardamom 15 ग्राम, लगभग 20 से 25 हरी इलायची है, जिंजर पाउडर जिसको सौंठ भी कहते हैं 2 बड़े चम्मच। यह होममेड जिंजर पाउडर है, इसकी रेसिपी भी मैंने अपने चैनल पर अपलोड किया है, बहुत आसानी से घर पर ही बन जाता है। तो इसका लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो आप वहां से जा कर के भी इस वीडियो को देख सकते हैं। अगली चीज़ है Nutmeg यानी जायफल। ये मैंने हाफ Nutmeg को क्रश कर लिया है। उसके बाद लेना है दालचीनी का टुकड़ा यानी Cinnamon Stick, यहाँ पर इस साइज के मैंने 4 पीस लिए हैं। और अगली चीज़ है बड़ी इलायची, यहाँ पर 2 लिए हैं। आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, यह ऑप्शनल है। अगर आप बड़ी इलायची नहीं लेना चाहते हैं तो आप हरी इलायची की ही थोड़ी क्वांटिटी बढ़ा लीजिए। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर मैंने एक पैन रख दिया है और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है। अब जितने भी साबुत मसाले हैं उनको हमें हल्का सा रोस्ट कर लेना है, उसको ज़्यादा भूनना नहीं है, बस 1 से 2 मिनट के लिए इसे ड्राई रोस्ट करना है। इसका सिर्फ हमें मॉइस्चर हटाना है ताकि इसकी सेल्फ लाइफ बढ़ जाए, इसको लंबे टाइम तक हम स्टोर करके रख सकें। तो सारे मसाले को डाल करके 1 से 2 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर हमें हल्का सा इसको रोस्ट कर लेना है। अब 1 मिनट के बाद ये सारे मसाले रोस्ट हो गए हैं। तो अब एक प्लेट लेकर के और इस पैन से हम सारे मसालों को निकाल लेंगे। जब थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब हम इसे ग्राइंड करेंगे।
अब ये मसाला ठंडा हो गया है तो इसको मिक्सी के एक जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसको पहले दरदरा सा पीस लेंगे। तो आप देखिए इसको मैंने अभी थोड़ा सा दरदरा ही पीसा है। और अब इसमें हम जिंजर पाउडर यानी शोट को इसमें मिक्स कर देंगे ताकि ये मसाले के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। और अब इसका एक बारीक सा पाउडर हम बना लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने सारे मसाले को ग्राइंड कर लिया है और एक बिल्कुल बारीक सा पाउडर बनकर तैयार हो गया है। आप चाहें तो इस मसाले को छान भी सकते हैं, लेकिन चाय जब हम बनाते हैं और उसमें मसाला डालेंगे तो उसके बाद तो इसको छानना ही होता है, इसलिए हमें छानने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप बिल्कुल बारीक पाउडर इसका चाहते हैं तो आप इसको एक छलनी की हेल्प से छान लीजिए। तो अब इस मसाले को आप एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख लीजिए और यह 5 से 6 महीने तक बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो आप इसको लंबे टाइम तक स्टोर कर सकते हैं। तो जब भी आप चाय बनाते हैं तो आपको पर कप एक चुटकी इस मसाले को डाल देना है। जब आप चाय उतारने वाले हों तो उससे आप आधा मिनट पहले इस मसाले को डाल दीजिए चाय में और उसके बाद छान लीजिए। फ्रेंड्स आप देखिएगा कि बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल tea masala बनकर तैयार होगा और फ्लेवर इसका इतना बढ़िया होगा कि जब आप बनाएंगे तो खुद महसूस करेंगे कि पूरे घर में इसकी खुशबू फैल जाएगी। तो फ्रेंड्स आपने देखा कि कितनी आसानी से घर पर हमने चाय मसाले को तैयार कर लिया। जब आप एक बार इसको बना लेंगे तो आप कभी भी चाय मसाले को मार्केट से नहीं खरीदेंगे। तो फ्रेंड्स I hope कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मैं ऐसे ही यूजफुल वीडियो लेकर आती रहती हूँ। तो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपने चैनल पर डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।